कि रध्धा दियते यत्तत स्राद जो स्रध्धा से दिया जाए वह स्राद है तो स्रध्धा से जो हम पितरों को अर्पित करते हैं उसको स्राद करते हैं तो जो भी दे कोई भी व्यक्टी अगर किसी को स्रद्धा से कोई भी इतर रूप में पीतरों को दे तो अश्राध के रूप में इहां पर यह नहीं कहा गया है कि पूरसदे या इस्तृ प्रमाड बाक्य है कि भगवती परांबा सीता ने भी राजा दसरत को पिंडदान किया था और गया में ऐसी कथा सुनी जाती है जाने पर कि वहाँ पर बालू का पिंड दिया जाता है फल्गु नदी में कि पहला पिंड जो है भगवती सीता ने दिया था और फल्गु नदी ने जूट बोला था इसे फल्गु नदी को स्राप मिला जिस वज़से गव को स्राप मिला तो इस वज़से यहां पर देखने से यह प्रतीत होता है कि इस्त्रियां भी स्राध्ध कर सक हूरोन कुरान में वाचे वच्षन है कि यदी पुत्र नहों सब्से प्रताम अधिकार को है उसके बाद पती को है पती के नर में पर यहां तो उसे सभी स्तृयों को प्त्रवति मानना चाहिए यहीं क्या कहते हैं सभी कई पुरुस घर में हैं उनके बीच किसी एक व्यक्ति की साधी हुई है अगर उसको एक पुत्र है उस पुत्र से सभी व्यक्तियों को अपने आन को पुत्रवान बनना चाहिए तो किसी के न रहने पर खांदान में इस्त्रियां भी स्राद्य कर सकती। उनके रह रहने पर गुरू को स्राद्य करने का अधिकार है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है ज़िए स्राद्य में सुरूर करते।